आइए मैं आपको लिए चलता हूं दूसरे स्टूडियो से, मेरे साथ मेरे सहयोगी संदीप चौधरी भी जुड़े हुए हैं। संदीप।
बिल्कुल, और यहाँ पर संदीप सोनवलकर मेरे नेम से एक, एक बात कह रहे थे प्रभु कि संघ अब बताएगा, हरकत में भी आएगा और बताएगा कि व्यक्तिवादी राजनीति, ये पर्सनालिटी कल्ट नहीं चलेगा। ये तो पिछले साल भी बताया था ना संघ ने। ऑर्गेनाइजर में कर्नाटक की हार के बाद साफ लिखा गया था कि प्रधानमंत्री मोदी का करिश्मा और हिंदुत्व के बल पर ही आप चुनाव नहीं जीतते रहोगे, पर उस बात को तो अनदेखा किया गया था।
नहीं, वो आर्टिकल आर्टिकल रेफरेंस दे रहे हैं, वो किसी संघ के अधिकारी ने नहीं लिखा था, किसी बीजेपी के कार्यकर्ता ने लिखा था जो आर एस एस से जुड़े हुए थे।
हम्म हाँ, पर ऑर्गेनाइजर में था ना, माउथपीस है।
तो ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजर में ऑर्गेनाइजर में जो भी लिखा जाता है ये मान लिया जाता है कि वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक का ऑफिशियल है।
हाँ
मैं उसमें थोड़ा विश्वास नहीं करता ज़्यादा, पर ओपिनियन एक जैसे आप कहते हैं टेस्टिंग करते हैं ओपिनियन की, वो टेस्टिंग की गई थी ज़रूर, ये बात है।
हम्म हाँ,
परंतु मैं आर एस एस को अच्छी तरह अंदर से जानता हूँ और किस तरह से काम करते हैं, वो डायरेक्ट कभी भी इंटरफेरेंस नहीं करते। उनकी एक कोऑर्डिनेशन कमेटी मीटिंग होती है। मोदी जी ने पिछले पिछले मैं मैं एक अगर आप बोलने देंगे तो अगर आप मैं बोलने देंगे तो आपको समझा दूंगा कैसे होता है, अगर बीच में इंटरप्ट करेंगे फिर नहीं हो सकते हैं।
पर अब तो बीजेपी सक्षम हो गई थी, अब वो बताएंगे कि हमारे बिना पूर्ण नहीं हो आप। हाँ हाँ अच्छा
क्यों आर एस एस का काम करने का तरीका क्या है? अब जैसे बात हुआ कि जब दो हज़ार चार के अंदर चुनाव हार गए थे तो अडवाणी जी का सबसे पहला स्टेटमेंट क्या आया था कि we lost our core constituents, उनकी हमने जो हमारे खास लोग हैं, जो हमारे कार्यकर्ता हैं, उनकी हमने परवाह नहीं की।
हाँ हाँ
और अटल बिहारी वाजपेयी ने क्या कहा था कि हमने एलाइज के ऊपर विश्वास नहीं किया, उनको छोड़ दिया।
हम्म हाँ
वही दोनों कारण हैं। अब वो बड़े नेता कह रहे थे कि हमने अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स को छोड़ दिया, इतना विश्वास हो गया हमारे ऊपर कि पार्टी बड़ी हो गई। और जो हमारे अब नए लोग जो आए हैं, मोदी जी जब से ज़्यादा बावन लोगों को खड़ा किया जो डिफेक्टर हैं, मंत्री ऐसे लोग हैं जो बाबू रहे कभी और बीजेपी में रहे नहीं कभी, सारी की सारी सरकार बाबू चलाते हैं।
हाँ,
बीजेपी का संघ का कोई भी इनपुट उसके अंदर नहीं होता था, चाहे वो चुनाव संघ के सारे अधिकारी पार्टी के अंदर हैं।
तो असल भाजपाइयों को लगा कि हमारी अनदेखी हो रही है,
आखिरी सेंटेंस आखिरी सेंटेंस बता रहा हूँ जो मैं आपको कि संघ के सारे प्रचारक साठ से ऊपर बीजेपी के अंदर विभिन्न पदों पर काम कर रहे हैं। पहले उनको छूट होती थी कि कार्यकर्ताओं से कैसे काम लेना है, क्या मटेरियल देना है, कैसे काम कराना है। इस बार उन्होंने आउटसोर्स एजेंसी रख दी जो संघ के कार्यकर्ताओं को डायरेक्ट करती थी कि आप इनको कैंडिडेट बनाइए, इनको सदिए। उसकी वजह से जो कोर कंस्टिट्यूएंसी जिसके
तो वो कदम ताल मिसिंग थी। पर बद्री, एक और चीज, ये चुनाव, और हम लगातार ये बात कह रहे थे कि हिंदू बनकर वोट करेगा, हिंदू मुसलमान का पुट इतना हावी था, या ये काट है कि जाति मुंह फिर से बा रही है, और वो जाति मुंह बाती दिखी है क्या?
बिल्कुल संदीप जी, मुझे याद है आपने ये डिस्कशन जब शुरू किया था, जब चुनाव जब
शरद पवार ने साफ कर दिया है कि Nitish Kumar से मेरी कोई बातचीत नहीं हुई है, और यही बात प्रभु कह रहे थे कि भाई कोई उनसे पूछ तो लो, सोर्सेज के हवाले से जब ये खबर चलती है।
हाँ वही साफ है। नहीं नहीं प्लांट प्लांट होता है, जब इस तरह क्राइसिस होते हैं प्लांट किए जाते हैं। और हम पत्रकार कभी चेक करने का जो प्रिंसिपल है कि क्रॉस चेक करके आप लीजिए, वो हम लोगों ने सेक्रीफाइस कर दिए।
हाँ, ये खबरों की आपाधापी ऐसी होती है कि ब्रेकिंग न्यूज चलानी ही चलानी है।
हाँ, तो इसलिए ये तो एडिटर्स का काम है कि चलाने।
कि नहीं चलानी।
तो मैं कह रहा था कि जब मुझे याद है जब ये इलेक्शन कैंपेन शुरू हुआ था, थोड़े दिन बाद ही आपने एक शो किया था जिसमें ये बात कही थी, उससे उस समय बहुत सहमत हम लोग नहीं थे, लेकिन जो जो दिखने में आया जिस तरह से रिजल्ट आगे बढ़ा और तो हाँ बिल्कुल नहीं, हम सहमत नहीं थे क्योंकि हम लोगों का मानना था कि एक बड़ा इमेज, मोदी का इमेज काम कर रहा है, हाँ जो हाँ जो कि हाँ हाँ कर रहा है और वो जाति को या जाति को अपने में समाहित कर ले रहा है, जाति डाइल्यूट हो रही है, कास्ट आइडेंटिटी।
जी हाँ हाँ, चलिए आपने ये ईमानदारी दिखाई है। हाँ, लार्जर देन लाइफ इमेज काम कर रहा है और उसमें गरीब, युवा, अन्नदाता, नारी, उसमें सब ढक जाएगा।
लेकिन जिस तरह से कांग्रेस ने और अपोजिशन ने, समाजवादी पार्टी ने कैंपेन किया और कैंपेन से उन्होंने एक खास तरह की जो ऑपरेस्ड आइडेंटिटी,
चार सौ पार का नारा बैकफायर कर गया, वो आरक्षण से, संविधान से जुड़ गया कि हमारा सुरक्षा कवच ही ना छीन ले बीजेपी,
बिल्कुल वो कहते हैं ना चार सौ पार को उन्होंने एक भय के रूप में, यानी पूरा जो इलेक्शन कैंपेन अपोजिशन का था वो एक भय क्रिएट करने का और भय से मोबिलाइजेशन करने का था।
या ये बीजेपी का ओवर कॉन्फिडेंस या दम्भ गुरूर भी था, मौका दे दिया।
नहीं, उन्होंने मौका दे दिया ना, आपने चार सौ पार कह के उनको मौका दे, उस चार सौ पार को उन्होंने ऐसे इंटरप्रेट कर दिया, उल्टा कर दिया।
हम्म
जब उल्टा कर दिया तो एक भय की जो पूरी politics थी उसमें एक और इनपुट मिल गया, तो वो एक लोगों को लगा कि नहीं चार सौ पार क्यों, उसको नीचे लाओ।
तो मतलब एक अंडर करंट था, शायद हम पकड़ नहीं हुए वो कि चुप है जी चुनाव, सब ये मान रहे हैं जी नहीं चुप है तो ये मौन स्वीकृति है, ये प्रो इनकम्बेंसी है, वो प्रो इनकम्बेंसी दरअसल नहीं थी।
और हाँ नहीं थी, और उसी के कारण हुआ कि जो दलितों में पासीज वगैरह जो कि बीजेपी के वोट हुआ करते थे उनमें फ्रेगमेंटेशन हुआ,
लाभार्थी में भी सेंध मारी हुई।
बिल्कुल हुई, बिल्कुल हुई, और वो एक सेक्शन समाजवादी पार्टी की तरफ गया। तभी तो, नहीं तो उत्तर प्रदेश का परिणाम ऐसे थोड़ी आता।
और Mayawati, देखिए मायावती की ढुलमुल राजनीति and perpetually sitting on the wall, और ऐसा लगा कि भाई हाथी तो कमल का ही साथी है, वो अपना कहीं राजनीतिक अस्तित्व तो ही खतरे में नहीं डाल दिया है या खत्म कर दिया है।
It's a very unexpected, बिल्कुल बिल्कुल उस उन्होंने बिल्कुल उसके कारण, हाँ उसके कारण उनकी क्राइसिस तो पैदा हुई।
संदीप बाबू अभी आगे शाह ने कह दिया कि मेरी कोई बात नहीं हुई।
हाँ, ये देखिए अमित शाह ने भी कह दिया।
लेकिन देखना यह है, हाँ लेकिन देखना यह है संदीप जी कि अभी बीएसपी का वोट परसेंट कितना होता है इस बार, और उससे भी तय होगा कि कितना उन्होंने लूज किया है अपना, या जो लूज हुआ है वो बीजेपी का लूज हुआ है, क्योंकि दलित वोटों में जो बीजेपी का शेयर था अगर वो लूज हुआ है और वो समाजवादी पार्टी की तरफ गया है तो मायावती ने अपने वोट परसेंट को कंटेन रखा होगा, इसी से तय होगा।
हाँ, और यहां पर यह भी खबर आ रही है कि कांग्रेस जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर्स हैं, कुछ ही देर में वहां पर राहुल गांधी पहुंच सकते हैं। खबर यह भी आ रही थी कि शाम सात बजे की जो बीजेपी ने अपने हेडक्वार्टर्स में तैयारी कर रखी है वहां पर, हाँ अब लड्डू तो खैर कौन खाएगा, पर प्रधानमंत्री जाएंगे।
लड्डू तैयार किया, लड्डू तैयार।
तो अब ताल भी ठोकी जा रही है, पेशबंदी शुरू हो गई है अगर मैं कहूं अब है।
<laughs>
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए दोनों तरफ से सरकार बनाने की कोशिश होगी, दोनों ही पक्ष सरकार बनाने की स्थिति में हैं।
हाँ,
दोनों को ही, जैसे कहा गया, इमरान प्रतापगढ़ी ने बड़ी अच्छे तरीके से उन्होंने एक फिक्रा हम लोगों को दिया कि या तो हमारी संख्या बढ़ेगी या हमारा कुनबा बढ़ेगा। तो यहाँ पे संख्या बढ़ने की गुंजाइश तो कम नजर आती है, कुनबा बढ़ने की गुंजाइश भरपूर है।
और मैं कह रहा हूं, जैसे मान लीजिए मैं एक एक क्षेत्रीय दल चलाता हूं, तो क्या मैं एक, मेरे पास दस बारह एम पी हैं, तो मैं एक ऐसी सरकार में रहना पसंद करूंगा यहाँ पर ढाई सौ का प्रधानमंत्री है, या ऐसी सरकार में रहना पसंद करूंगा यहाँ पर सौ का प्रधानमंत्री है?
खबरें कुछ और आ रही हैं, एक सेकंड।